Avn को ठीक करने की तीसरी स्टेप क्या होती है, आज उसी के बारे में चर्चा करने वाला हूं। तो ये तीसरी स्टेप बहुत ज्यादा ही महत्वपूर्ण है। हमने प्रीवियस टू स्टेप्स के बारे में जान लिया है। पहले स्टेप पर मेरा पर्टिकुलर वीडियो आप जा करके देख सकते हैं। सेकेंड स्टेप क्या होनी चाहिए ट्रीटमेंट की, वो भी मैं हमने आपको बता दिया है, वो भी आप देख सकते हैं। आज मैं तीसरी स्टेप आपको बताने वाला हूं, Avn कैसे ठीक होगा विदाउट सर्जरी। किसी भी पैथी में, किसी भी डॉक्टर से, कहीं पर भी कैसे भी ट्रीटमेंट आप ले रहे हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क ये पड़ता है कि इन स्टेप्स से यदि आपका ट्रीटमेंट किया जाता है, इन स्टेप्स को ध्यान में रखकर ट्रीटमेंट किया जाता है, तो Avn इतनी बड़ी बीमारी नहीं है, ठीक हो जाती है विदाउट सर्जरी, विथ प्रूफ ये ठीक हो जाएगी। अब यहां पर बात आती है कि तीसरी स्टेप है क्या। तीसरी स्टेप दोस्तों ये है कि जैसे पहले स्टेप में हमने Avn को फ्रीज किया, दूसरा हमारा कंसर्न था कि वैस्कुलैरिटी को बढ़ाना, ब्लड के फ्लो को बढ़ाना। अब तीसरे स्टेप में जो है, जितनी नेक्रोसिस हो गई है, जितनी वैकेंसीज हो गई है, फीमर के हेड पर बहुत सारे छेद हो जाते हैं, बहुत सारे गड्ढे बन जाते हैं, आप बोल सकते हैं, ठीक है, उन गड्ढों को, उन नेक्रोसिस को फुलफिल करना, ठीक है, फुलफिल करने को ही हम तीसरी स्टेप बोलते हैं कि आपको विजिबल रिजल्ट मिले एक्सरे में, एमआरआई में, ठीक है। अब ये विजिबल रिजल्ट ऐसा नहीं है कि आप Avn से ठीक हो गए तो तुरंत विजिबल रिजल्ट मिल जाते हैं, ये इसमें टाइम लगता है। क्यों टाइम लगता है? क्योंकि बोन का जो स्ट्रक्चर होता है उसको बनने में समय लग सकता है। जस्ट लाइक थोड़ा सा मैं टेक्निकल आपको समझाऊं तो ओस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटीज आपको बढ़ाना होती है with the help of internal medicine. किसी भी प्रकार की मेडिसिन यदि आप ले रहे हैं, जो खाने वाली दवाइयां हैं, उससे आपको ओस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटीज को बढ़ाना है, तभी Avn ठीक होगा, विजिबल रिजल्ट आएंगे, ठीक है। इसमें आपको सिंपली क्या करना है कि जो मान लीजिए कि Avn का ये हेड है और इसमें ये सारे ये गड्ढे हैं, है ना, ये सारे आपको गड्ढे दिख रहे हैं। अब हमें क्या करना है, with the help of natural medicine हमें यहां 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 जो गड्ढे हो गए हैं, ठीक है, इनको सबसे पहले तो हमने फ्रीज कर दिया, रुक गए। अब ये ज्यादा जो गड्ढा जिस साइज का है उतने ही साइज का है, अब ये बढ़ नहीं रहा है क्योंकि हमने पहले स्टेप में इसको फ्रीज कर दिया है। दूसरे स्टेप में हमने क्या किया, अब ये गड्ढे पर वैस्कुलैरिटी चालू हो गई है, है ना, खून का दौरा शुरू हो गया है। अब इस खून के दौरे में, इस ब्लड में आपको कैल्शियम है, विटामिन है, फास्फोरस है, मैग्नीशियम है, कई सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट है जो अब इस गड्ढे पर, इस बोन पर पहुंचने लग गए हैं। अब आपको होम्योपैथिक दवाई या कोई भी जो दूसरी आप दवाई ले रहे हैं, यदि वो कैपेबल है तो आपको उस दवाई के माध्यम से इस जो अफेक्टेड बोन है वहां पर ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटीज को बढ़ाना है। अब ये ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटीज जैसे ही बढ़ेगी तो हड्डियों की जो कोशिकाएं हैं उसमें पॉलीफरेशन होगा और पॉलीफरेशन के फलस्वरूप जो है बोन का स्ट्रक्चर नॉर्मलाइज होने लग जाएगा। जो बॉल है आपके फीमर के हेड की वो गोलाई में आने लग जाएगी। बोन में क्या होता है, जैसे आप मान के चलें आपका घर बनता है तो घर में सरिये लगे हुए होते हैं, लोहे के सरिये होते हैं, तो बोन में भी ऐसे ही होता है, प्रोटीन के सरिये आप बोल सकते हैं, प्रोटीन के फाइबर्स बिछे होते हैं, जैसे ऐसे ऐसे प्रोटीन के फाइबर्स होते हैं क्रिस क्रॉस में, कुछ लंबे जाते हैं कुछ टेढ़े जाते हैं, ऐसे होते हैं। और इनके बीच में जो आप गड्ढे देख रहे हैं, दोनों के बीच में गड्ढे, यहाँ पर कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जैसे लवण भरे हुए होते हैं इस टाइप से। अब आपको करना क्या है कि इनको बनाना है, ठीक है, ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटीज बढ़ाना है, ऑस्टियोक्लास्टिक एक्टिविटीज को कम करना है, जो बोन को तोड़ने वाली एक्टिविटी है उसको आपको कम करना है, बोन को बनाने वाली एक्टिविटीज को ज्यादा करना है। इसी के साथ में ब्लड में एडिक्वेट अमाउंट में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस को बढ़ाना है, जिस कारण से फटाफट से ये जो है आपके स्ट्रक्चर बने और इस पे कैल्शियम का डिपोजिशन हो, जिससे गोलाई में आपको फीमर का हेड एक्सरे में विजिबल हो सके, दिख सके। तो बहुत ही सिंपल भाषा में मैंने आपको बताया है, कोई ज्यादा टेक्निकल टर्म मैंने यूज नहीं किए ताकि एक लेमैन जिसको Avn हुआ है वो भी समझ सके, ठीक है। बस ये ऑस्टियोब्लास्टिक का मतलब होता है ऐसी प्रतिक्रिया, ऐसी क्रिया जिसमें बनती है, बोन बनती है, फॉर्मेशन होता है। और ऑस्टियोक्लास्टिक मतलब होता है कि बोन जो है अपने आप को जो है रीजनरेट करने के लिए जो डेथ हो गई सेल्स होती है उसको हटाती है, ठीक है। तो बहुत एकदम सिंपल भाषा में आपको बता रहा हूं। तो इस टाइप से यदि आप ट्रीटमेंट करवाते हैं, ये तीसरी स्टेप यदि आप फॉलो करते हैं तो विजिबल रिजल्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। परंतु ये विजिबल रिजल्ट कई सारे पेशेंट बोलते हैं सर कब विजिबल रिजल्ट मिलेगा। देखिए विजिबल रिजल्ट मिलने में टाइम लगता है, कम से कम एक साल लग जाता है और अधिक से अधिक ये डेढ़ दो साल भी सक्सीड हो सकता है। तो क्योंकि हम लोग विदाउट जो है ऑपरेशन ठीक कर रहे हैं और इसमें भी नेचुरल तरीके से कोई भी ऐसी ड्रग नहीं दी जा रही है जिससे जो है शरीर को नुकसान हो, साइड इफेक्ट्स हो, तो नेचुरल तरीके से बॉडी हील होती है जिसमें टाइम लगता है। एक नॉर्मल सा फ्रैक्चर यदि हो जाता है उसी को हील होने में छह महीने लग जाते हैं, ठीक है। तो ये तो सडन है, नेक्रोसिस है, इसको तो ठीक होने में समय आपको देना पड़ेगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि तीसरी स्टेप क्या होती है Avn के ट्रीटमेंट की। नहीं आया है आप कमेंट कर सकते हैं, आ गया है।
तो लाइक कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन है इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो करके मुझसे पूछ सकते हैं या फिर लाइव क्लिनिक पर आकर के भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। प्रॉपर और पैड ट्रीटमेंट लेना है तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिया गया है। Thank you so much. मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।